उठालो फोन, उठालो यार क्या मसला है तुमारे साथ, क्यों बार-बर कॉल्स कर रहे हो मजे, माही यह तुम बार-बर फोन काट क्यों रही हो, मुझे तुम से बहुत जरूरी बात करनी है, बोलो, अरे यार माही, कम आन, नराज क्यों हो रही हो, तुम उससे इतना नहीं पूछोगी मेरा ओडिशन कैसा नहीं, बिलकुल नहीं पूछोंगी, जिस तन अब तुम है मेरी कोई केरनी ना, तुम उझे भी नहीं है, हलो, हलो माही, हलो, हाँ जुए, कैसा है, हाँ यार, ऑडिशन तो बहुत जबदस रहा, लेट सी, क्या होता है, आप शुए, तुम नहीं, माही का मूर देखाता है, क्या हुआ माही को, बस थोड़ी सी डाउन थी, डाउन नहीं थी, अचिवासी डिप्रेस लग रही थी, और यकीनार इस पर तुम्हारे बेटे का हात होगा, अतनी इलगा क्या करता रहता है, आप अब अच्चों की फिकर मत क्या करें प्राब्लम आही मैं, ओवर सेंस्टीव है बच्ची, चुट-चुटी बातों को सर पे तारी कर लेती और कुछ नहीं, किस बाते करती हुटी, ओ इतनी समझदार, इतनी संजीदे लड़की है, हर वक्ड़ाई में लगे रहती है, उसे अपने करियर की फिकर है, एक हमारे बर पता नहीं किन चक्करों में लगया है, ऐसा क्या कर दिया मेरे बेटी नो जो आप इस तरह से बोल रहे हैं, वो भी वही कर रहा है, जो मा ही कर रही है, फर्क सरफ इतना सा है कि वो सोशल मीडिया पर रेक्टिव है, फॉल्वर्स हैं उसके, लोग उसको पसंद करते हैं, बस इतनी सी बात है, दो साल आगे था पढ़ाई में अपनी मंगेतर से, अब पता नहीं पीछे कहीं रह गया, पता नहीं किन चक्करों में लगा हुआ है, मुझे तो हैरत होती है, कि तुम की समझदार मा होकर तुम्हे तश्वीश क्यों नहीं होती है, वसीन साहब क्यों चारा बेटा, डॉक्रर बन के क्या कर लेता हो, उससे ज्यादा पैसे कमाएगा वो यहां में, जितने पॉल्वर्स उतनी ज्यादा डिमार्ड, समझे इस बात को कि रेट्रेस के चक्कर में कुछ हासिल नहीं होगा उससे, और ट्रेंड कर क्या है, आज यह चल रहा है, कल दूसरा होगा, लेकिन पेट रोटी मांगता है दो वक्त की, अगले बहीन उसकी शादी होने वाली, उससे यह अरकते जेब नहीं देती, समझा उसे, अपकी पढ़ और यह सब कुछ जो आपने बनाया है, यह हमारे बेटे का ही तो है